और हमारा एक एक कारेकरता जो भारती जनता पार्टी की ताना साही का जम कर मुकाबला कर रहा है उसको सबको फिर्दैक की गहराईयों से बढ़ाई देना चाहता हूँ और नमन करना चाहता हूँ और इस आम आद्मी पार्टी के कार्याले से देस के ताना साह को अगर मेरी आवाद सुनाई दे रही है तो मैं बताना चाहता हूँ मैं पताना चाहते हूँ यह आम आदमिक पार्टी है हमां अंदोलन की कोक से पैदा हुए है तुम्हारे किसी बदर घुरकी से डरने वाले नहीं है तुम्हारे किसी बदर घुरकी को डरने वाले नहीं है तुम हमारी पार्टी को बर्बाद करना चाहते हो अर्विंद केजरिवाल को तुमने जेल में भेज़ दिया मनेसी साथिया को तुमने जेल में भेज़ दिया सतेन जेन को तुमने जेल में भेज़ दिया उनका गुना क्या है उनका गुना यह है कि वो दिल्ली की दो करोण जनता को अच्छी सिक्षा देना चाहते है उनका गुना यह है कि वो दिल्ली के बुदर्गों को तीर थ्यात्रा कराना चाहते है उनका गुना यह है कि वो मुफ्त में पानी देना चाहते है हमारी माताओं बहनों को आर्थिक संकट में अपने पती का चेहरा ना देखना पड़े इसलिए एक हजार रुपए की आर्थिक सहाथ देना चाहते है उनका गुना यह है, कि हमारी माताओं बहने जो मज़दूरी करती है उनके पास बसका किराया नहीं होता एकाटो वाले की बेटी जो खालत जाती है उसके पास बसका किराया नहीं होता उनका गुनाह ये है कि अर्विंद केजरिवाल कहते है हमारी बेटियों को, हमारी माताओं को बसकी यात्रा के लिए एक रुपए नहीं देना पड़ेगा तुम हिंदोस्तान की सबसे बेहतरी सरकार अर्विंद केजरिवाल की सरकार को गिराना चाहते हो तोड़ना चाहते हो, हमारे बिदाकों को डराना चाहते हो आतिसी को गिरिफ्तार करोगे, सौरभ भरत द्वाज को गिरिफ्तार करोगे दुर्गेस पोठक को गिरिफ्तार करोगे रागोश चद्दा को गिरिफ्तार करोगे हमारे बिधायकों के घर पे छापे मारी करोगे इन कंटेक्स का छापा गुलाव सिंग पे कैलास गेलोट से साले चार घंटे पूस्ताच ताना साही मचा रख किया है इस देश के अंदर ताना साही मचा रख किया है मैं कहना चाहता हूँ छे महीने जेल में रहके आया हूँ नरेंदर मोदी जी कान खोल कर सुन लो आम आदमी पार्टी का एक एक कर करता आम आदमी पार्टी का एक एक नेता आम आदमी पार्टी का एक एक मंत्री और विधाख अपने नेता अरविंद केजरिवाल के साथ खड़ा है अरविंद केजरिवाल के साथ खड़ा है दिल्ली के मुख्य मंत्री के साथ खड़ा है क्या कह रहे है भाजपाई भाजपाई कह रहे है केजरीवाल इस्तीफा क्यों नहीं देते केजरीवाल इस्तीफा क्यों नहीं देते ये केजरीवाल का इस्तीफा नहीं माग रहे है याद रखना ये कह रहे है केजरिवाल दो करोण जनता का पानी क्यों नहीं बंद करते केजरिवाल मुफ्त बिजली क्यों नहीं बंद करते केजरिवाल मुहला क्लीनिक क्यों नहीं बंद करते केजरिवाल बसकी यात्राक फ्री जो मिल रही है उसको क्यों नहीं बंद करते अरे एक छोटी सी सरकार दिल्ली की केजरिवाल की सरकार इतनी बेहतरीन सरकार है कि उसके जवाब में गुजरात के अंदर स्कूल दिखाने के लिए मोधी जी को टिंट का स्कूल दिखाना पड़ा याद है कि भूल गया आतिसी जी याद है न याद है न याद है न आप एजुकेशन मिनिस्टर आपने देखा होगा हमारे कारकरता उने का अच्छे स्कूल बनाएंगे अच्छे स्कूल बनाएंगे जहां पर मुख्यमंत्री थे नरंदर मोधी जी उन्होंने का केजरिवाल के टक्कर का स्कूल हमको दिखाना है तो उन्होंने कृतिम स्कूल तयार किया टेंट वाला स्कूल तयार किया हमने दिल्ली के अंदर टेंट वाले स्कूल की जगा एर कंडिशन कमरों का स्कूल तयार किया और नरंदर मोदी ने 25 साल गुजरात में भाजपाईयों के सासन के बाद ठेंट वाला स्कूल तैयार किया इस्तीफा देदो भाई कल को भगवन्तमान को गिरिफतार कर लो کہदोगे इस्तीफा दो वो केरला के मुख्यमंतरी बिजियन उनकी बेटी पे जात सुरू कर दी कहेंगे बिजियन जी इस्तीफा दो मंता बनर जी जी के भतीजे पर जाज शुरू कर दी कहेंगे मंता बनर जी जी इस तीफा दे दो तो इस देश के कानून में कहते हो मुख्य मंत्री और आम आदमी बराबर है तो जरा मुझे बताईए सोमनाथ भारती कानून के जानकार है क्या प्रदान मंत्री को कानून में छूट है कानून में छूट है क्या चूट है क्या अरकल को एक मुकदमा मुहाली में लिखा जाएगा दो दरोगा वहां से आएगा एक मुकदमा जारखन में लिखा जाएगा तीन दरोगा वहां से आएगा एक मुकदमा एक मुकदमा तमिल लाडू में लिखा जाएगा पांच दरोगा वहां से आएगा और पांच मुकदमा बंगाल में हमारी ममता दीदी लिख लेंगे तो दस दरोगा वहां से आ जाएंगे दस दरोगा आ जाएंगे और मोहाली और रोपड़ वाला दरोगा आएगा कहेगा नरिंदर मोदी जी घर पे है तो भात भाईयों जवाद दो इसका क्या देश का प्रधान मंत्री बंगाल के ठाने में जाके जाच में सामिल होगा की नहीं होगा बताओ मुझे जवाद जो इसका क्या वा सामिल होगा तमिल नाडू की जाच में क्या वा जाच में सामिल होगा पंजाब के अंदर दरोगा डियस पी एस पी इनीर विपक्ष के राज्यों से रेवंत रेड़ी के राज से सिद्धा रमया के राज से पहुँच गए ग्री मंत्री हमिस्ता के घर में बोले हमिस्ता है उससे पूच्टाज करनी है कहेंगे हम तो ग्री मंत्री है बोलो ग्री मंत्री तो सब समान है इसलिए भाजपाईयो ये नौटंकी हमारे साथ मत केलो तुमारी सारी चालबाजियों को हम लोग समझते हैं अर्विंद केजरिव बिल्कुल इस्तीफा नहीं देंगे और दिल्ली की दो करोण जनता के लिए काम करेंगे दिल्ली की दो करोण जनता के लिए काम करेंगे कहते हैं चिठी कैसे लिखेंगे छे महीने जेल में रहके आया भाई छे महीने जेल में रहके आया आतीसी जी कहलास गैलोत के पाद जेल विभाग है उनसे पता कर लिजेगा मैंने तो डी पी आर भी पढ़ा संजी उज्ञा को रास्ते में बता रहा था कि जेल मैनुवल में लिखा है कोई भी व्यक्ति जेल में रहके असीमित चिठ्षियां लिख सकता है असीमित पढ़ ले ना पता नहीं हमारे मीडिया वाले क्यों नहीं पढ़ पाते बहस चल रही थी केजरिवाल सरकार कैसे लिखेंगे कैसे चलाएंगे चिठ्षि कैसे लिखेंगे असीमित चिठ्थियां लिख सकते हैं अब असीमित उसकी कोई लिमिट नहीं है और अगर कोई सरकारी चिठ्थी लिखनी है तो कोड से पर्मिशन और अगर और सरकारी चिठ्थी कोई एक मिनट सुन लो बात और कोई सरकारी चिठ्थी लिखनी है तो जेल सुप्रिंटेंडें मुदी जी कहते हैं भरस्टाचारियों को छोडूंगा नहीं ब्रस्ताचारियों को छोडूँगा नहीं पूरत से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके दक्षिन तक जितने ब्रस्ताचारियों सबको भाजपा में सामिल करूँगा है थे जल्लट तो नहीं कह रहा भाई है गलत तो नहीं कह रा रात में 10 बजे कि опर ज़ज़क हमारा काल करता ललकार रहा है देखा हमा पाटी के करता है देखा लाइन है यह तमारे यह तुम्हारे बंदर गुलकी से डरेगा ये तुम्हारी बंदर घुलकी से डरने वाला है भाज भाज पाईयों की बंदर घुलकी से एक कारकरता हमारे डरने वाला है लाठी चलाओगे ना लाठी चलाओगे तुम्हारे पास जितनी मजबूत लाठी है उससे मजबूत हमारे कंदे है उससे मजबूत हमारे कारकरता का जजबा है लाठी चलाओगे कहते हैं ब्रस्टाचारियों को नहीं छोड़ूंगा एक एक ब्रस्टाचारी को सामिल करूंगा